Good morning class ninth. मैं आज CRIER MAKER पे आपके लिए साल भर का सिलेबस लेकर आया हूँ सिविक्स का। तो सिविक्स में क्या पढ़ने वाले हैं, अगर आपके पास बुक है तो निकालो बुक, और नहीं तो हम स्क्रीन पे ला ही देते हैं चैप्टर का नाम, आप वो भी देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करें। इस पूरे सिविक्स में टोटल छः छः चैप्टर्स हैं। छः चैप्टर्स कौन से हैं? Chapter number one, democracy in the contemporary world. Chapter two, what is democracy and why democracy. Chapter three, constitutional design. Chapter four, electoral politics. Chapter five, working of institution and chapter six, democratic rights. क्या पढ़ने वाला है इसमें? तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जब चैप्टर वन है, अगर आपके पास अपडेटेड एनसीईआरटी बुक्स है तो उसमें ये चैप्टर वन नहीं होगा, टोटल फाइव चैप्टर्स ही होंगे और आपका बुक स्टार्ट हुआ होगा डेमोक्रेसी से। What is democracy and why democracy. तो क्या पढ़ेंगे पहला चैप्टर में? What is democracy and why democracy. पहले चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे डेमोक्रेसी से रिलेटेड फुल नॉलेज। आखिर डेमोक्रेसी पूरी दुनिया क्यों अडॉप्ट कर रखा है, बाकी सिस्टम्स क्यों नहीं, गवर्नमेंट का एक सिस्टम है और इसके बारे में डिटेल से जानेंगे। चैप्टर टू है कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन, जिसमें हम ये पढ़ेंगे कि किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में कॉन्स्टिट्यूशन की आवश्यकता होती क्यों है, कॉन्स्टिट्यूशन होता क्या है, उसमें साउथ अफ्रीका का रेशियल डिस्क्रिमिनेशन भी पढ़ेंगे और साथ ही साथ देखेंगे कि बिना कॉन्स्टिट्यूशन के डेमोक्रेसी में क्या-क्या हो सकता है। चैप्टर थ्री पढ़ेंगे, सॉरी थ्री पढ़ेंगे, हाँ आप मेरे बुक में फोर है, आपके बुक में शायद थ्री होगा। नाम है इलेक्टोरल पॉलिटिक्स। इस इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में हम पूरा का पूरा सिस्टम पढ़ने वाले हैं। पता है कौन सा सिस्टम? ये सिस्टम है कि एक कैंडिडेट्स किस प्रकार से MLA, MP, prime minister, CM बनता है, तो पूरा प्रोसेस, इलेक्शंस का पूरा प्रोसेस पढ़ने वाले हैं। चैप्टर फाइव है वर्किंग ऑफ इंस्टीट्यूशंस। इस वर्किंग ऑफ इंस्टीट्यूशन में हम क्या पढ़ेंगे कि हमारा जो सरकार है जिसका तीन लेवल है, लेजिस्लेचर, जुडिशियरी एंड एग्जीक्यूटिव्स, इन तीनों के फंक्शंस और इन तीनों में प्राइम मिनिस्टर एंड प्रेसिडेंट्स का चुनाव कैसे होता है, करते क्या है, पावर क्या है, बहुत सारी बातें ये भी पढ़ेंगे। एंड लास्ट पढ़ेंगे डेमोक्रेटिक राइट्स। जब हम डेमोक्रेसी को एंजॉय कर रहे होते हैं तो हमारे पास कितने प्रकार के राइट्स होते हैं, उस राइट्स का हमें इस्तेमाल कैसे करना है और सरकार किस कंडीशंस में देता है, ये देखने वाले हैं इस चैप्टर में। तो अगर मेरे साथ आप बने रहोगे तो मैं आपके लिए एसएसटी इतना आसान बनाने वाला हूं और इतना इंटरेस्टिंग बनाने वाला हूं कि आप मेरे ही चैनल पर सिर्फ पढ़ोगे, आपको कोचिंग और स्कूल में एसएसटी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। धन्यवाद मेरे साथ बने रहने के लिए।